हाई दोस्तों कल एक्जाम डिट के बारे में काफी डिट वारल हो रहा है तो लगभग हंड़ेट परसंट नहीं तो 99 परसंट सही डिट है कि अठारा जोन को ही एक्जाम होगा तो और आप पढ़ाई कैसे चेह रही है अभी के हम हिंदी पढ़ रहे थे हिंदी में छंद रस अलंकार यह तीन आठ टॉपिक हम कबर करेंगे उसके बाद रिजिनिंग पढ़ेंगे तो इसके बाद जी एस पढ़ेंगे फिन करेंट लाए हैं जो घटना सार आती है वही करें करेंट लाए हैं उसके बाद हम फिर घटना साथ पढ़ेंगे अभी सुबह पांच बुजे उठे थे हैं इसके बाद हिंदी एक घंटा सबसे पहले करेंट अपर इस पढ़ेंगे उसके बाद हिंदी पढ़ा हूं लगभग दो घंटे हो गया उस चार वए बनाया थी या उ लोग कैसे हैं कैसे पढ़ाई चार रहे हैं करेंट करके जरूर बताएगा इस बार सेलेक्शन लेना है अगर आप लोगो पिछले बार चुक गए थे इस बार निशित करिए कि हमको सफलता इसी में लेना है क्योंकि आगामी भरती कोई अता पता नहीं है कि कब तक आएगी क इसमें भोगा नहीं होगा सबको मुका मिलेगा लेकिन इसमें दोस्तों 14 लाग बच्चे उने आवेधन किया था इसमें सभी को मौका दिया जा रहा है क्योंकि कल सचुझी ने कहा कि सबकेडिमिट काट जारी होगा उमको अमीद है लगभग इच्छे से 7 लाग इबच्चे एक्जाम देंगे लेकिन एक्जाम काफी टपिष्ट रहेगा क्योंकि सभी बच्चे एक्जाम की तयारी कर रहे हैं आज लगभग पांच साल से इसी में लगे हैं वीडियो को चक्कर में क्योंकि वीडियो बहुत अच्छा पद होता है और जैसे की अगर और कोई वेकेंसी होती तो बच्चे डैवर्ट हो जाते हैं छले जातेん को प्रेस लाइनरं चले जातें लेकिन इस समय और कोई जाम है नहीं इसलिए में फोपस सिर्फ वीडियो पर सभी बच्चों का है जो पढ़ रहे हैं उनके लिए और बागी कुछ बच्चे तो छोड़ चुके होंगे कुछ बच्चों का नौक्री लग गया है कुछ बच्चो ने पढ़ाय लिखाई छोड़ कर गाउं चले गए लेकिन जो लगे हैं और मेहनद कर रहे हैं इस बार निश्य रूप से उनको सपलता मिलेगी दोस्तों कि पढ़ते रहें और ज्यादा टाइम खराम ना करिए जितना हुसा के उतना टाइम आप किताब पढ़ दीजिए अगर किताब नहीं पढ़ाएं तो यूटूब से पढ़िए कोई दिक्तप है नहीं और प्रक्टिस्ट साल्व करते रहें रोज दो प्रक्टिस्ट साल्व करिए ठीक है दोस्तों बाकी और जो कुछ हो क्यों रही तो आप कमेंट करके हम से प्रूप सकते हैं मिलते हैं निश्य वीडियो नहीं